हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आर के शुक्ला kalka I A S academy Bhopal से आपका स्वागत करता हूं। हमारा संपर्क नंबर है nine one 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 eight three one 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 nine. Number इसलिए बताना जरूरी था क्योंकि फ्रेंड्स आप के मैसेज हमारे व्हाट्सएप पे आते हैं एजुकेशन से रिलेटेड, कोर्स से रिलेटेड, तो आप उसमें इंक्वायरी करते हैं कि आपकी कोचिंग का नंबर क्या है। तो सबसे पहले मैंने आपको नंबर बता दिया। हम्म हम्म पूरा ऑडियो सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी देने जा रहा हूं, प्लीज उसे बंद मत करना। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आप लोगों ने इंक्वायरी की है या आपने किसी न किसी तरीके से हमसे संपर्क किया, या हो सकता है इस ऑडियो को आपको मित्र ने जो तैयारी कर रहा है या एजुकेशन जुड़ा हुआ है आप तक पहुंचाया है, तो ये आपके लिए ऑडियो बहुत ज़्यादा लाभदायक सिद्ध होने वाला है। क्यों सिद्ध होने वाला है दोस्तों? कि हम आपसे दो बातें करने जा रहे हैं। हमने एक तो test series लॉन्च की है। ओ गॉड, आप तो पक गए, test series test series test series. दोस्तों, ये test series थोड़ा अलग है। अलग इन the sense, अलग इसलिए है कि आप मार्केट में जाते हैं test series के लिए तो आप सिर्फ खरीद के ले आते हो, ना कोई बताने वाला है कि उसे कैसे लिखना है, ना कोई समझाने वाला है, ना वो अपडेटेड हो पाती है। मैं बताना चाहूंगा, हमारी जो ये test series है हमने mppsc के लिए लॉन्च की है, प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा दोनों के लिए, जिसमें जो दोनों की कीमत मूल्य बताना जरूरी है अठारह सौ पचास। अठारह सौ पचास क्यों भैया, इतना महंगा क्यों? कारण मैं आपको बताना चाहता हूं। यह test series कुछ विशेष है अन्य संस्थानों की test series से। कैसे? प्रीलिम्स के इसमें सी सेट और जो पेपर जी एस का आता पेपर वन और टू, यानी सौ सौ क्वेश्चन, यानी दो सौ क्वेश्चन, ऐसे हमने सौ पेपर बनाए, सौ पेपर। तो सौ गुणा आप अगर दो सौ क्वेश्चन करोगे तो आपको बीस हजार क्वेश्चन मिल जाएंगे, बीस हजार, जो बहुत बड़ी बात है। प्रीलिम्स तो वैसे ही निकल जाएगा अगर आपने बीस हजार क्वेश्चन ही लगा लिए, बिल्कुल अपडेटेड। अभी जो शीला दीक्षित का देहांत हुआ है वो किस समय में, किस में, कब कांग्रेस से जुड़ी, कब वो मंत्रिमंडल में जुड़ी, उसका भी हमने जिक्र कर दिया है। तो आप सोच सकते हैं कि कितनी अपडेटेड test series है। और क्या अठारह पचास से प्रीलिम्स बीस हजार क्वेश्चन? जी नहीं। उसके अलावा मुख्य परीक्षा, जी हां, mppsc छप्पन क्वेश्चन आते हैं ना मुख्य परीक्षा के, तीस क्वेश्चन लघु उत्तरीय आते हैं, बहुत छोटे आते हैं, वन लाइनर पंद्रह बीस, फिर बीस क्वेश्चन उससे बड़े अस्सी सौ शब्द के आते हैं, फिर छह क्वेश्चन आते हैं, दो पार्ट आते हैं।
छप्पन क्वेश्चन गुणा सौ, हम उसकी भी मुख्य परीक्षा की भी सौ test series दे रहे हैं। छप्पन गुणा सौ पांच हजार छह सौ। अब पांच हजार छह सौ है तो बहुत ज्यादा क्वेश्चंस, उनका डिवीजन कैसे किया है? अब देखो आपके छह पेपर होते हैं, paper one, paper two, paper three, paper five, six. तो हमने छह पेपर में, जैसे पहला पेपर भूगोल, प्रबंधन और इतिहास का होता है आपका, तो उसके हमने पंद्रह test series पेपर वन के नाम से पंद्रह test series होंगी, जिसमें हमने इतिहास मध्य प्रदेश के साथ साथ भारत का, विश्व का इतिहास को खोद डाला है। ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं छोड़ा जो test series में नहीं दिया गया है। तो दोस्तों पंद्रह test series हो गई पेपर वन की, पंद्रह ही पेपर टू की, पंद्रह ही पेपर थ्री की, पंद्रह ही पेपर फोर की। अब बची दो दो, तो हम अपनी जो संख्या हमारी सौ है उसे भी बढ़ा देंगे हम, जैसे पेपर आपके आएंगे। तो सोचो हर पेपर की, पेपर छह होते हैं ना, हर पेपर की पंद्रह पंद्रह test series, जिसमें पंद्रह test series में कोई भी क्वेश्चन दोबारा से रिपीट नहीं हुआ। तो सोचिए एक ही विषय से छप्पन क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, एक टेस्ट में छप्पन, तो छप्पन मल्टीप्लाई पंद्रह, एक ही पेपर वन की पंद्रह, पेपर टू की पंद्रह test series, पेपर थ्री की पंद्रह test series, यानी छप्पन छप्पन, तो क्या बचा उसके अलावा जो परीक्षा में पूछा जाएगा, तो वो भी खत्म। और क्या खास बात है हमारी test series में, kalka ias academy की test series में, तो दोस्तों ये बताना चाहूंगा जो test series दी जा रही है ना, उसके लिए भी आपको लाइव एनालाइज भी दिया जा रहा है। कोई भी आपको लाइव एनालाइज नहीं देगा, सिर्फ test series दे देगा, खुद लगाओ तो लगाओ, जी नहीं, आप हमसे लाइव जुड़ेंगे। लाइव test series वन लगाओगे, हम test series वन को अपने सामने सॉल्व कराएंगे, test series टू को सॉल्व कराएंगे, test series थ्री को सॉल्व कराएंगे, टेस्ट थ्री फोर, सौ सौ test series को हम लाइव सॉल्व कराएंगे आपको, सिर्फ आपको जो हमसे परचेस कर रहे हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया हमारा test series का। पहली बात तो मैं आभारी हूं कि आपने मेरा पूरा ऑडियो सुना, लेकिन अभी पूरा हुआ नहीं है, इसलिए पहले आभारी कह दिया, शायद आप बीच में बंद ना कर दें, पूरा ऑडियो जरूर सुने। अब बात आती है हमारे बैच की। test series तो मैंने बता दिया, सौ सौ test series plus analyse, live analyse के साथ दिया जाएगा। उस हिसाब से तो अठारह सौ पचास बहुत कम है, क्योंकि फैकल्टी आपको हर test series यानी बीस बीस हजार क्वेश्चन समझाएगी। चलिए, जिसमें पूरा कोर्स ही खत्म हो गया एक तरीके से आपका। अब आता है हमारे बैच का। बैच हमारा, जैसे कि हम पढ़ाते हैं super fifty students batch, super fifty, अरे यार ये तो बात पुरानी हो गई यार। सुपर फिफ्टी कोई सुपर थर्टी बना रहा है भोपाल में या इंदौर में या कहीं पे भी, कोई सुपर हंड्रेड बना रहा है। किसी ने तो मैंने कोचिंग का देखा सुपर पांच सौ ही बना डाले। भैया इतने के सुपर सुपर बना के सारे सुपर दो सौ तो पोस्ट हैं, तो पांच सौ कैसे आ जाएंगे। खैर, kalka ias academy, मैं फिर से अपना नंबर रिपीट कर रहा हूं, nine triple one eight three triple one nine, जिसे आपको याद हो जाए। हम सुपर फिफ्टी स्टूडेंट्स का बैच बना रहे हैं। ये सुपर क्यों है, क्यों है? कारण बहुत हो सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ दो ही कारण बताऊंगा क्यों है। हमारा ये बैच सुबह नौ बजे से शुरू होता है, शाम को चार बजे तक। सात घंटे में हमारी फैकल्टी की एड़ियां सूज जाती हैं। सात घंटे खड़े होके पढ़ाने में हमारी फैकल्टी की एड़ियां होती है ना, वो सूज जाती है, स्वेलिंग आ जाती है। आप उनकी स्वेलिंग देख सकते हो। कोई फैकल्टी के इतनी मेहनत करेगी? सात घंटे कंटिन्यूसली, सिर्फ पंद्रह मिनट का गैप दिया जाता है। और स्टूडेंट की, आप किसी भी संस्थान में चले जाना, जो एटमॉस्फेयर आपको kalka ias academy बीच में बैठने में मिलेगा स्टूडेंट का, सोचो उस बच्चे की मानसिकता कितनी दृढ़ होगी, शक्तिशाली होगी, जो यहां पर सात घंटे बैठकर टाइम टू टाइम पढ़ाई कर रहा है, सब कुछ भूल भाल के। तो ये तो मैं नहीं कह रहा ये विशेषता है हमारे सुपर फिफ्टी स्टूडेंट बैच की, ये तो बता रहा हूं हमारा टाइमिंग है बैच का। विशेषता ये है दोस्तों कि आप अगर हमारे सुपर फिफ्टी स्टूडेंट्स बैच का mppsc, upsc अलग अलग का पार्ट आप पार्ट बनना चाहते हैं, पार्ट बनते हैं, तो जो भी लेक्चर यहां पे पढ़ाया जाएगा आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे, दो ऑप्शन। उस लेक्चर को घर पर जाके यूट्यूब पे सर्च करो, यूट्यूब में दिल्ली की एकेडमी, यूपी, बिहार, पटना, कहां कहां की, अगर उस लेक्चर से ज्यादा डीप लेक्चर या ज्यादा मटेरियल वाला लेक्चर अगर आपको यूट्यूब पर मिल जाता है तो उसकी रिकॉर्डिंग करके क्लिप खींच के आप हमें भेजेंगे, हम आपको अपना mppsc जिसकी फीस जो भी है हमारी, मैं इस ऑडियो में डिस्कस नहीं कर सकता, मैं आपको पचास परसेंट डिस्काउंट दे दूंगा अगर वैसा लेक्चर किसी भी यूट्यूब के चैनल पे मिल गया। पहला सुपर फिफ्टी की खासियत। दूसरा, आप kalka ias academy के अलावा किसी भी और संस्थान में जाकर वही लेवल का बैच वहां पढ़ाया जा रहा है, लेक्चर हो सकता है आपके पहले पढ़ा दिया गया हो, डेमो लेने जाते हैं, या हो सकता है बाद में पढ़ाया जा रहा हो, या हो सकता है सामने चल रहा हो। अगर उस लेक्चर में जो यहां पे पढ़ाया गया है किसी भी संस्थान में देखने को मिलता है तो भी हम आपको निशुल्क कर देंगे हमारी mppsc और upsc की फीस। ये होती है एटीट्यूड, ये होती है काबिलियत। हम खुद चीख चीख के नहीं चिल्ला रहे, हम आपको कह रहे हैं जाओ और सर्च करके बताओ, यूट्यूब पे सर्च करो। अगर हर संस्थान में नहीं जा सकते और संस्थान में जा सकते हो तो बताओ, रिकॉर्डिंग करके बताओ कि सर वहां पे ये पढ़ाया गया, आपने ये नहीं पढ़ाया, निःशुल्क पढ़ाएंगे हम आपको। तो ये है काबिलियत। दोस्तों, आपसे मेरी हाथ जोड़कर विनती है, विनम्र निवेदन करता हूं, कि ये ऑडियो आपको जब मिलेगा इसे उस स्टूडेंट तक जरूर पहुंचा देना जिसको इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। शायद आप एक पुण्य का काम करें, किसी की लाइफ को चेंजिंग मोमेंट दे दें। बस इतना ही कहूंगा। आपने इतना मेरा ऑडियो सुना, तहे दिल से आपका धन्यवाद देता हूं। Thank you so much.